Hello all my dear student, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। एंड आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे class 12th history chapter number 6, जिसका नाम है भक्ति सूफी पंरपराएँ। इस चैप्टर से बनने वाले सभी इम्पोर्टेन्ट objective यानी MCQ question को हम लोग आज के इस क्लास में कवर करेंगे, जो कि NCERT बेस्ड हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में रहेगा। इस वीडियो को ध्यान से और अंत तक देखना है, पूरे एक्सप्लेन के साथ सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। काफी आप लोगों को मजा आएगा और आपको बताता हूँ कि आप लोग किसी भी बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और आज के इस वीडियो को देख लिए तो chapter 6 से बनने वाले जितने भी MCQ question होगा इससे बाहर फाजिल आप लोग को देखने को नहीं मिलेगा। सारे सेलेक्टिव और मोस्ट रिपीटेड जो बार बार पूछे जाते हैं और जो पूछे जाने की संभावना है वही सारे क्वेश्चन यहाँ पे कलेक्ट किए गए हैं। इस तरह आप लोग को पीछे के 5 चैप्टर का मिल जाएगा, ठीक है, और बाकी जितने भी चैप्टर है आप लोग का उसको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप लोग चेकआउट जरूर कीजिएगा, ठीक है। स्टार्ट करते हैं हम लोग चैप्टर नंबर 6, जिसका नाम है भक्ति सूफी पंरपराएँ, ठीक है। इस चैप्टर में हम लोग को पढ़ना है बेसिकली जो है भक्ति और सूफी पंरपराएँ के बारे में और इससे संबंधित जितने भी Objective होगा सारे को देखना है। तो आप लोग इससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है, और चैनल पर जो नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है, ताकि आपको डेली जो है इसी टाइम पे एक क्लास के नोटिफिकेशन समय पे मिलते रहे, ठीक है। और इसका अच्छे से क्वालिटी आप लोग देखना चाहते हैं तो मोबाइल की स्क्रीन को आप लोग फुल कर लीजिए, पहले लाइक कर दीजिए उसके बाद फुल कर लीजिए ताकि आप लोग बेटर क्वालिटी से देख पाएँ और आपको अच्छी तरह से समझ आए, ठीक है। इधर हिंदी में रहेगा, इधर इंग्लिश में रहेगा, नीचे में आपको एक्सप्लेनेशन दिया रहेगा। देखो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पूछ रखा है, निम्न में महिला संत जो थी वो कौन थी? मीरा, अंडाल, कराईकल, इनमें से सभी। तो करेक्ट आंसर चुनना आपको, तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। इनमें से सभी क्या थी? महिला संत थी, याद रखेंगे। मीरा जो कि मीराबाई भगवान कृष्ण की भक्ति थी, वह आज भी पूरे भारत में एक संत रूप में जानी जाती है। और अंडाल जो कि अंडाल भगवान कृष्ण के भक्त के रूप में प्रसिद्ध थे, वो अभी भी भारतीय धार्मिक इतिहासकार में एक लोकप्रिय है। और कराईकल की बात करें तो कराईकल जो है अम्मयार जो बचपन से ही भगवान शिव की भक्ति थी, ठीक है। तो ये सभी क्या थी? महिला संत थी। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कराईकल अम्मायर नामक महिला किसकी भक्त थी? अभी मैंने आप लोग को बताया कि कराईकल अम्मायर नामक जो महिला थी वो शिव की भक्ति हो जाएगा। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए याद रखेंगे, कराईकल अम्मार जो बचपन से ही भगवान शिव की भक्ति, इनका जन्म जो दक्षिण भारत के कराईकल में हुआ था और संभवतः पांचवी शताब्दी ईसा, पांचवी शताब्दी ईस्वी के दौरान ही रहते थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3 पूछ रखा है, विष्णु को अपना पति कौन मानती थी? तो विष्णु को अपना पति मानने वाली जो कौन थी यहाँ पे? मीरा होगा, अंडाल होगा, कराईकल होगा, इनमें से सभी। तो ध्यान देंगे इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, जो कि करेक्ट आंसर होगा अंडाल। अंडाल जो है विष्णु को अपना पति मानती थी, याद रखना आप लोग को। श्री रंगनाथ भगवान विष्णु ने अंडाल से विवाह किया और जो बाद में भगवान के साथ विलय हो गई। अंडाल या अंदाल तमिलनाडु के प्रसिद्ध कवि और संत थी, उन्हें भूमि देवी धरती माता का अवतार माना जाता है।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर पूछ रखा है, नामानंद, रामानंद के शिष्य जो है कौन थे? रामानंद के शिष्य इनमें से कौन थे? रैदास होगा, कबीर होगा, धन्ना पीपा या इनमें से सभी? तो करेक्ट आंसर डेफिनेटली सबका आंसर आना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी, ठीक है। इसके अलावा आपको बता दें कि जैसे आपको बताया यहाँ पे पीपा हो गया, सेन भाई, धन्ना, ना, नाभादास, नर हरियानंद, सुखनान, सुखानंद, कबीर, रैदास, सुरसी, पद्मावती जैसे बारह लोगों को अपना जो है प्रमुख शिष्य बनाया था। कौन? तो रामानंद, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को, शाहजहां जो है, शाहजहां की पुत्री ने मतलब शाहजहां की कौन सी पुत्री थी जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब को, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब के अजमेर स्थित दरगाह का वर्णन किया था? इनमें से कौन सी पुत्री शाहजहां की जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह का वर्णन किया? तो बोलेंगे जहां आरा होगा, रोशन आरा, गौहर आरा या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी जहां आरा। क्या आंसर होगा? ऑप्शन नंबर ए जहां आरा। जहां आरा बेगम ने शाहजहां में, शाहजहां से इजाजत मांगी कि वह दरगाह में चिरागा करना चाहती है, और फिर क्या हुआ कि दरगाह के अहाता नूर के पास स्थित बेगमी दलान भी जहां आरा बेगम ने ही बनवाई थी, ठीक है। कौन सी चीज? बेगमी दलान, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को, पुष्टि मार्ग का जहाज किसे कहा जाता है? काफी लाजवाब क्वेश्चन है। पुष्टि मार्ग का जहाज जो है वल्लभाचार्य को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। वल्लभाचार्य जिसे वल्लभाचार्य भी कहा जाता है, हिंदू दार्शनिक और महत्वपूर्ण वल्लभाचार्य भक्ति संप्रदाय के संस्थापक थे। इसे पुष्टि मार्ग के नाम से भी जाना जाता है, जिसे पुष्टि मार्ग का जहाज कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन पूछ रखा है, तलवंडी किसका जन्म स्थान था? तो देखो यहाँ पे तलवंडी जिसका अभी नाम है ननकाना, जो कि गुरु नानक के नाम पे रखा गया है, तो डेफिनेटली को पता होना चाहिए गुरु नानक का जो है जन्म तलवंडी है, और जो तलवंडी जगह है उसी जगह को अभी चेंज करके नाम रखा है ननकाना साहिब का, ठीक है, ननकाना साहिब, ठीक है, तो जो कि गुरु नानक के नाम से रखा गया। तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी जगह। तो गुरु नानक का जन्म की बात करें तो 15 अप्रैल चौदह सौ उनसत्तर ईस्वी में तलवंडी नामक स्थान पर हुआ था, ठीक है। आगे क्वेश्चन पूछ रखा है, महाराष्ट्र के संत इनमें से कौन थे? तो महाराष्ट्र के संत की बात करें, इनमें से सभी जो कि महाराष्ट्र के संत थे, ठीक है। तुकाराम, रामदास, ज्ञानेश्वर, ठीक है। संत तुकाराम, ज्ञानेश्वर, एकनाथ, रामदास और जनबाई महाराष्ट्र के सबसे प्रसिद्ध संत माने जाते हैं, यानी संतों में से कुछ हैं, ठीक है। महाराष्ट्र को संतों की भूमि कहा जाता है क्योंकि इस भूमि पर कई महान संतों ने जन्म लिया और इन संतों ने लाखों लोगों के भक्ति का मार्ग दिखाया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन पूछ रखा है, निम्न में से महिला रहस्यवादी संत जो है थी कौन थी? देखो महिला रहस्यवादी संत की बात करें क्या होगा? अंडाल होगा, कराइका होगा, राबिया होगा, मीराबाई होगा। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा राबिया, ठीक है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी प्रथम महिला सूफी संत का नाम क्या थी? राबिया बसरी थी। वह अपने परिवार की चौथी बेटी थी और इसलिए उनका नाम राबिया था, जिसका अर्थ होता है चौथा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रखा है हम लोग को, बलबन की पुत्री का विवाह किस सूफी संत के साथ हुआ था? ध्यान देंगे क्वेश्चन की तरफ, बलबन की पुत्री का विवाह पूछ रखा है, तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा फरीदुद्दीन गंजे शकर। क्या हो जाएगा? Option number B Fariduddin Ganje Shakar के साथ बलबन की पुत्री का विवाह हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है, राजकुमार दारा का संबंध किस सिलसिले से था? तो राजकुमार दारा की बात करें, यह अकबर का जो है बेटा था। क्या था ये? अकबर का, सॉरी अकबर नहीं, ये आपका जहांगीर का सबसे बड़ा बेटा होगा, ठीक, सॉरी जहांगीर का नहीं, शाहजहां का, शाहजहां का सबसे बड़ा बेटा था ये, ठीक है। और क्या कहते हैं कि ये आपका कादरी सिलसिले से था। कौन से सिलसिले से? कादरी सिलसिले से। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अकबर का बेटा कौन था? जहांगीर, और जहांगीर का बेटा था शाहजहां, और शाहजहां का ये सबसे बड़ा बेटा था राजकुमार दारा, ठीक है। तो याद रखेंगे ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। दारा शिकोह मुगल सम्राट शाहजहां के सबसे बड़े पुत्र और उत्तराधिकारी थे। उनके अनुवाद, उनके अनुवाद को अक्सर शेर अकबर कहा जाता था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब की अजमेर स्थित दरगाह सर्वप्रथम कौन सा मुगल सुल्तान गया था? काफी लाजवाब क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाए, पूछा गया है। तो आंसर होगा आपका option number B Mohammad bin Tughlaq, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रखा है कि सफीमत की फिरदौसी शाखा निम्न में से कहाँ सबसे अधिक पनपा? Correct answer option number D जगह बिहार। क्या हो जाएगा? Option D. Qadri, Qadriya संप्रदाय बिहार में सूफी मत के प्रचार का कार्य इसी संप्रदाय के फकीर मखदूम शाह ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रखा है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ स्थित है? तो इसकी दरगाह सबको पता है अजमेर में है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हसन चिश्ती की मजार अजमेर में है। और इसका जन्म की बात करें तो इनका जन्म जो है पाँच सौ सैंतीस हिजरी संवत अर्थात ग्यारह सौ तैतालीस ईस्वी पर्सिया के ईरान के सिस्तान क्षेत्र में हुआ था, ठीक है। आगे क्वेश्चन पूछ रखा है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, करा कि पाहन पूजे हरि मिले डैश किसकी काव्य पंक्ति है? तो आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर बी यानी कबीर। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। इसका मतलब क्या हुआ कि पाहन पूजे हरि मिले मैं तू पंजू पहाड़ याते चाकी भली जो पीस खाए संसार। यह दोहा कबीरदास जी का है। इस दोहे के कबीरदास जी कहते हैं कि यदि पत्थर पूजने से ईश्वर मिले तो पहाड़ की पूजा करूं, इससे तो अपने घर में चक्री चक्री ही अच्छी है जिसे सारा संसार आटा पीस पीस कर खाता है। ठीक है, चलो जी देखो इसको से मतलब दोहे का क्या अर्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है हम लोग को, शंकराचार्य का मत जो है वो क्या है? तो शंकराचार्य का मत की बात करें तो अद्वैतवाद है। क्या है? अद्वैतवाद। ठीक है, चलो जी आगे क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम लोग को, निजामुद्दीन औलिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित था? तो निजामुद्दीन औलिया जो है चिश्ती सूफी सिलसिले से था। Option number A correct answer हो जाएगा। ठीक है, आगे क्वेश्चन पूछ रखा है वल्लभाचार्य का जन्म जो है कहाँ हुआ था? आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी वाराणसी। क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कराए शेख कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का संबंध किस सूफी संप्रदाय से है? तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए चिश्ती। क्या जाएगा? Option number A Qutubuddin Bakhtiyar Kaki, जिसका जन्म की बात करें तो ग्यारह सौ तिहत्तर को हुआ था और बारह सौ पैंतीस को इंतकाल। चिश्ती का आदेश के एक मुस्लिम सूफी संत और विद्वान थे। वह ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के आध्यात्मिक उत्तराधिकारी और शिष्य थे, जिन्होंने भारत उपमहाद्वीप में चिश्ती तरीके की नींव रखी थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करा है निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ है? डेफिनेटली पता होना चाहिए आपको, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। निजामुद्दीन मतलब औलिया की दरगाह जो है वो दिल्ली में है। कहाँ पे है? दिल्ली में। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया चिश्ती सिलसिले से ताल्लुक रखते थे। दक्षिण दिल्ली में स्थित हजरत नियाज निजामुद्दीन औलिया का मकबरा सूफी काल की एक पवित्र दरगाह है। हजरत निजामुद्दीन चिश्ती घराने के चौथे संत थे। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है काशी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था? तो काशी में जो करेक्ट आंसर होगा वल्लभाचार्य, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्या आंसर होगा? ऑप्शन नंबर डी वल्लभाचार्य महाप्रभु, जिसका जन्म चौदह सौ उनासी से पंद्रह सौ इकतीस में, जिन्हें वल्लभा वल्लभ महाप्रभु, महाप्रभु जी और विष्णु स्वामी या वल्लभ आचार्य के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है औरंगजेब का सब संबंध किस सूफी सिलसिले से था? तो औरंगजेब का संबंध जो है हो जाएगा नक्शबंद, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर होगा। औरंगजेब का संबंध किससे था? नक्शबंद सूफी सिलसिले से था। मुगल साम्राज्य का छठा सम्राट जिसे जिसने जुलाई सोलह सौ अंठावन ईस्वी से सत्रह सौ सात तक अपने मृत्यु तक जो है शासन किया था। इसके शासनकाल के दौरान मुगल अपने क्षेत्र के साथ लगभग पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में अपने सबसे बड़ी सीमा तक पहुंच गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस, सुल्तानुल हिंद जो है किसे कहा जाता है? याद रखेंगे काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है, सुल्तान Hind Khwaja Moinuddin Chishti, option number A correct answer हो जाएगा। अजमेर के ख्वाजा गरीब नवाज का पूरा जीवन निर्धन लोगों की सेवा और खुदा की इबादत में गुजरा। ख्वाजा को चाहने वाले ने उन्हें कई नाम अपनी श्रद्धा के अनुसार दिए। उन्हों में से एक नाम जो कि काफी पॉपुलर, जिसका नाम है सुल्तान हिंद, इस नाम से उन्हें पूरी दुनिया जो है जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24, बंगाल के प्रसिद्ध सैन्य जो है कौन थे? बंगाल के प्रसिद्ध सैन्य की बात करें वो जो है चैतन्य महाप्रभु, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, चैतन्य महाप्रभु बंगाल के प्रसिद्ध सैन्य थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25, तलवंडी किसका जन्म स्थान था? तो तलवंडी सबको पता होना चाहिए, गुरु नानक का जन्म स्थान था, जिसको हम नानका कहते हैं, ठीक है, नानका साहिब। श्री गुरु नानक देव जी का जन्म 15 अप्रैल चौदह सौ उनसत्तर ईस्वी में तलवंडी नामक स्थान पर हुआ था। बाद में तलवंडी का नाम क्या हुआ? ननकाना साहिब कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? ननकाना साहिब, जो कि पाकिस्तान में भी स्थित है। क्वेश्चन नंबर 26, किस भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया था? तो करेक्ट आंसर देगा आपका ऑप्शन नंबर सी, रामानंद ने किया था, ठीक है। कबीर के गुरु संत रामानंद थे। इसका सबसे महान कार्य यह कि उन्होंने भक्ति को भी सभी लोगों को सामने रूप में पालन करने का अधिकार दिया। उन्होंने अपने संदेश के लिए ही हिंदी शब्दों का प्रयोग किया। 27 क्वेश्चन पूछ रखा है, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने शुरू किया? तो करेक्ट आंसर बोलेंगे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा रामानंद। बिल्कुल आप लोगों का करेक्ट आंसर आना चाहिए option number A. Next question 28, बीजक में किसके उपदेश संग्रहित है? तो बोलेंगे बीजक की बात कही जा रही है तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कबीर के उपदेश संग्रहित है। किसके उपदेश? कबीर के, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट हो जाएगा। बीजक कबीर से संबंधित ग्रंथ है, बीजक कबीर द्वारा ही लिखा गया है। ये कबीर के दोहे से संबंधित ग्रंथ है। बीजक ग्रंथ में कबीर द्वारा रचित दोहों का संकलन किया गया है। 29 क्वेश्चन देखिए पूछ रखा है, कुतुब मीनार का निर्माण किसने शुरू किया? तो कुतुब मीनार का निर्माण जो शुरू किया था आपका किया था Qutubuddin Aibak, option number C हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रखा है कि कबीर जो शिष्य थे वो किसके शिष्य थे? वो आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, रामानंद के शिष्य थे, ठीक है। संत कबीर साहेब, कबीरदास संत स्वामी रामानंद के शिष्य थे। रामानंद ने 12 शिष्य थे, ठीक है, याद रखेंगे। दो महिला शिष्य सुरसी और पद्मवती शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन नंबर हम लोगों का यहाँ तक 30 क्वेश्चन था इस चैप्टर से, और आगे क्वेश्चन नहीं है इस को चैप्टर से। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था मैंने वो सारे कोशिश किया है कि आप लोग को दे दिया हूँ यहाँ पे, ठीक है। और एक भी क्वेश्चन आपको यहाँ से बाहर देखने को नहीं मिलेगा, सारे क्वेश्चन को अच्छी तरह से रिवीजन कर लेना है, नोट कर लेना है, बिल्कुल आपको 100% यहीं से देखने को मिलेंगे, ठीक है। बाकी नोट्स पीडीएफ वगैरह के लिए आप लोग इस दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। आपके सामने यहाँ पे जो नंबर दिया है इसको आप लोग नोट कर लीजिए और इसमें कॉल करके आप लोग नोट्स वगैरह ले सकते हैं, एग्जाम की तैयारी काफी अच्छी कर सकते हैं। ये नोट्स के द्वारा आपकी तैयारी बहुत ही हो जाएगी, ठीक है।
तो चलिए हम लोग इस क्लास को एंड करते हैं। बस आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो भी अभी तक लाइक नहीं किए हैं एक बार लाइक कर देंगे, ठीक है। अपने सभी फ्रेंड के साथ शेयर करेंगे ताकि आपके फ्रेंड भी डेली क्लास अटेंड कर सके। डेली इसी टाइम पे एक एक वीडियो आप लोग को मिल जाएगी क्लास का, जहां पे आप लोग अच्छी तरह से पूरा कंप्लीट चैप्टर जो है पूरे बुक को खत्म कर सकते हैं। चलिए यहीं तक हम लोग क्लास को एंड करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat and thanks for watching.